एक एम्प्लॉय तेज पत्ते की तरह होता है, सबसे पहले उसी को कढ़ाई में डाला जाता है जब सब्जी है या कुछ हम बनाते हैं। तेज पत्ता इसीलिए डालते हैं ताकि सब्जी का स्वाद थोड़ा अच्छा हो जाए, और जब सब्जी बन के रेडी हो जाती है तो सबसे पहले हम उस तेज पत्ते को निकाल के साइड में फेंक देते हैं। सेम एम्प्लॉय के साथ होता है, एम्प्लॉय एज अ तेज पत्ता। अभी रिसेंटली narayana murthy का एक इंटरव्यू आया था, तो उस इंटरव्यू में narayana murthy बोल रहे हैं अगर इंडिया को डेवलपिंग कंट्री से निकल के डेवलप्ड कंट्री बनना है तो इंडिया के जो यूथ है उनको हफ्ते के अंदर सत्तर घंटे काम करना होगा। सत्तर घंटे, सत्तर घंटे पता है किसे कहते हैं? सत्तर घंटे हम डिवाइड करेंगे छः से, चलो संडे को निकाल देते हैं, एक दिन रेस्ट का मानते हैं। सत्तर डिवाइड करेंगे छः से तो कुछ ग्यारह पॉइंट समथिंग निकल के आता है। सपोज बारह घंटे मान लेते हैं, ठीक है। तो बारह घंटे काम करने बोल रहे narayana murthy. अब उनको ये नहीं पता है कि कोई एक एम्प्लॉय अपने घर के पास तो काम नहीं करता है या कंपनी उसके घर के पास तो है नहीं। कोई भी एम्प्लॉय अगर किसी कंपनी में काम कर रहा है ना तो उसको ट्रैवलिंग के ही चार घंटे हो जाते हैं दिन के, दो घंटे आने के, दो घंटे जाने के। तो अगर एक एम्प्लॉय बारह घंटे काम करता है ऑफिस के अंदर एंड चार घंटे की ट्रैवलिंग हो गई तो कितने हो गए? सोलह घंटे हो गए। तो चौबीस घंटे में से सोलह घंटे निकाल देते हैं तो कितने घंटे बचे? आठ घंटे। अब उस आठ घंटे में वो सोएगा, खाएगा, पिएगा, मुतेगा, क्या क्या करेगा बताओ मुझे आप। भारत ऊपर जाए या ना जाए, एक एम्प्लॉय जरूर ऊपर चला जाएगा। हाँ माना narayana murthy जो बोल रहे हो सही बोल रहे होंगे, उनको अपने आप को एक एम्प्लॉय की जगह पे रखकर फिर वो इंटरव्यू देना चाहिए, क्योंकि एक एम्प्लॉय का सिर्फ ऑफिस नहीं होता है, उसकी फैमिली भी होती है, उसकी पर्सनल लाइफ भी होती है, उनको भी उसको टाइम देना होता है। क्योंकि वो बंदा पैसा क्यों कमा रहा है? ताकि उसकी फैमिली अच्छे से रह पाए, वो अपनी फैमिली के साथ खुश रह पाए। जब वो काम करके अपनी फैमिली के लिए टाइम ही नहीं निकाल पा रहा है तो वो जो काम कर रहा है वो वेस्ट है उसके लिए, कोई मतलब नहीं है उसके लिए। narayana murthy का घर होगा उनके ऑफिस के पास में, लेकिन सब लोगों का घर है ना ऑफिस के पास में नहीं है, लोग धक्के खा खा के ऑफिस आते हैं। तो थोड़ा बोलने से पहले ना थोड़ा प्रैक्टिकल सोचो कि मैं किसके लिए क्या बोल रहा हूँ, तो पहले खुद को उस जगह पे रखो एंड उसके बाद बोलो। देखो हमको है ना अपने भारत को एक स्मार्ट बनाना है, एक स्मार्ट यूथ वाला जो नेशन होता है वो बनाना है, मजदूरों वाला नेशन नहीं बनाना है। अगर इस वे में अगर हम काम करेंगे ना तो स्मार्ट तो छोड़ो, हम मजदूर कहलाएंगे, क्योंकि हमारा फोकस क्या रहेगा, सत्तर घंटे हमें काम करना है। अब देखो हमें ईंट उठा के तो रखनी नहीं है कि मजदूर की वह टोकरी ले ली और ऐसे ऐसे, ऐसे मुंडी हिला हिला के हम काम करे जा रहे हैं। हमें अपने दिमाग से काम करना होगा। तो ज़रूरी नहीं है कि सत्तर घंटे ही काम करें, क्योंकि कोई भी काम में सक्सेस होने के लिए ना हमारा प्रेजेंस ऑफ माइंड बहुत ज़रूरी है। हम कितने फ्रीली सोच पा रहे हैं उस पर डिपेंड करता है कि हमारा काम कितना फास्ट होगा। अगर हम सोच ही नहीं पा रहे है ना, हमको बस ये करना है कि सत्तर घंटे बस पूरे हो जाए, तो उस वजह से हम है ना इतना प्रोडक्टिविटी वाली जो चीज़ होती है ना वो नहीं कर पाएंगे। प्रोडक्टिविटी वाली जो चीज़ होती है वो एकदम फ्रीली माइंड से होती है, उसके लिए हम पाबंदी नहीं लगा सकते कि हमको सत्तर घंटे काम करने हैं, हमको आठ घंटे काम करने हैं, हमको घंटे घंटे काम करने हैं।
हम अपने हिसाब से देखेंगे कि हम कितने प्रोडक्टिविटी है, हम कितनी चीज़ों को फ्रीली सोच पा रहे हैं, उस हिसाब से अगर हम काम करें ना तो डेफिनेटली हमारा इंडिया आगे तक जाएगा। एंड जाते जाते मैं एक चीज़ आपसे बोलना चाहूँगा, ये जो narayana murthy ने इंटरव्यू दिया है वो एज अ बॉस इंटरव्यू दे रहे हैं, एज अ एम्प्लॉय नहीं दे रहे। पहली बात तो ये, देखिए आप भी किसी कंपनी में काम करते होंगे, मैं भी किसी कंपनी में काम करता हूँ, तो हमारा जो बॉस है, हमारा जो मैनेजर है, वो एम्प्लॉय को कैसे ट्रीट करता है ये मुझे भी मालूम है, आपको भी मालूम है। वो हमको एम्प्लॉय समझते ही नहीं है, वो हमको मजदूर समझते हैं, चाबुक मार मार के बस काम कराया जाए। सेम चीज़ narayana murthy अप्लाई कर रहे हैं, वो अपने आप को एज ए एम्प्लॉय नहीं रख रहे, वो अपने आप को एज अ बॉस रख रहे हैं, कैसे ना कैसे बस टारगेट पूरा हो जाए। वही चीज़ आपका मैनेजर करता है, वही चीज़ मेरा मैनेजर करता है कि बस किस तरह से टारगेट पूरा हो जाए। बट हम एम्प्लॉय की जगह होके कोई नहीं सोच रहा है कि हमें क्या चाहिए, हमको भी पर्सनल स्पेस चाहिए, हमको भी थोड़ी फ्रीडम चाहिए। आप इस तरह से अगर रूल थोपते जाओगे तो हम कहाँ जाएंगे? हम मतलब समझ रहे हो ना आप, आपको पूरे दिन बस ऑफिस में रखा जा रहा है, एकदम प्रेशर पे प्रेशर दिया जा रहा है, और आप घर पे जाते हो सिर्फ सोने के लिए, वो भी नींद पूरी नहीं होगी आपकी, क्योंकि आठ घंटे आपके पास बचेंगे और आठ घंटे में देखिए नींद ही आठ घंटे की होती है, समझ रहे हो ना आप। तो फिर मतलब मैं समझ नहीं पा रहा कि ये किस तरह से इंटरव्यू में इन्होंने बोल दिया कि सत्तर घंटे काम करने होंगे। भाई मेरे को तो अभी तक इनकी बातों का कुछ लॉजिक है ना समझ में नहीं आया। अगर आपको कुछ लॉजिक समझ में आया तो नीचे कमेंट बॉक्स में ही अपने जो भी, जो भी राय है, जो भी डाउट है, वो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर दीजिए, ठीक है। तो मुझे तो भाई ये सत्तर घंटे वाला रूल है ना एकदम बकवास लगा है, बकवास बोले तो एकदम बकवास जाहिल लगा है।